नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो filmi Opinion. तो अब हम रिव्यू करेंगे बॉलीवुड की नई लेटेस्ट मूवी satyamevjayate2 की, और जिस फिल्म के मुख्य किरदार जो है वो johnabhraham प्ले कर रहे हैं। यहाँ पे johnabhraham सिर्फ एक नहीं, यहाँ पे ट्रिपल रोल में आपको दिखेंगे, और जहाँ पे वो अपने आ, मतलब दो आ, जो बच्चे हैं, दो बच्चों के साथ उनका जो पापा है, तीनों का किरदार खुद ही प्ले कर रहे हैं। कहानी जो है वो एक गांव की किसान की है जिसका नाम है यहाँ पे आज़ाद, जो किसानों के हक के लिए लड़ते लड़ते मर गया, और उसके जो दो बेटे हैं वो भी johnabhraham ही है। एक जो है वो पॉलिटिशियन है, दूसरा जो है वो पुलिस में है, और ये दोनों जो है समाज के भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए निकले हुए हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो कहानी है बेसिकली ये कहानी में दिखाया जा रहा है कि छः सात भ्रष्टाचार की घटनाएं हैं जिसको एक के साथ एक जोड़ा गया है, और फाइनली ये दोनों जो है दो भाई मिलके उसको एक एक करके ख़त्म कर रहे हैं। बस यही है और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। अब दोस्तों इसकी अगर मैं नेगेटिव चीज़ अगर मैं कहूँ, क्योंकि नेगेटिव पहले इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि पॉजिटिव बताने लायक कुछ है ही नहीं इस फिल्म के अंदर में। तो पहला नेगेटिव जो मैं कहूँगा कि इस फिल्म में स्क्रीन पे बोल के कोई भी चीज़ है ही नहीं। मिलाप जावेरी जो इनके डायरेक्टर है, जो इन इस कहानी को भी लिखे हैं, तो इसमें कहानी बोलिए, स्क्रीन प्ले बोलिए, आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। सिर्फ बैक टू बैक आपको एक्शन सीक्वेंस मिलेंगे, बैक टू बैक आपको सिर्फ वो छोटा छोटा भ्रष्टाचार की कहानी मिलेंगे जिसको ये लोग जाके ख़त्म कर रहे हैं, और जहाँ पे भी कुछ भी ख़त्म कर रहे हैं ये किसी के पकड़ में आ नहीं रहे हैं, ना इसको कोई शक कर रहा है, ना इसको कोई पकड़ पा रहा है। तो यही है बेसिकली इसकी स्क्रीन प्ले जो मुझे बहुत कमज़ोर लगी है। दूसरा जो मैं कहूँगा इसका जो एडिटिंग है, इतना बकवास इसका एडिटिंग है। एक जगह में जो एक शॉट है जहाँ पे johnabhraham को आके उसकी बीवी जो है करवा चौथ के मौके पे उसको धक्का मारती है, और धक्का मारने के बाद जो पहला है ना, मतलब डायलॉग बोलने से पहले johnabhraham हंस पड़ते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है मतलब एकदम क्लियरली समझ आ रहा है कि ये चीज़ जो है गलत है, इसको एडिट होकर निकल जाना चाहिए था, लेकिन वो रह जाता है क्योंकि उसके बाद johnabhraham एक सीरियस डायलॉग बोलते हैं। या फिर मान लीजिए एक सीक्वेंस है जहाँ पे johnabhraham की माँ को एक उनके ही उनके ही मतलब एक चाचा है जो अस्पताल में लेके आ रहे हैं। अस्पताल में लेके आने का जो मौका है वो रात का सीक्वेंस है। अस्पताल में आके पहुंचा, पहुंचने के बाद जब वो गिर गए तभी भी रात ही था, उनको जब लोग देखने आए तो दिन का सीन बन गया। तो ये डायरेक्टोरियल मिस्टेक, एडिटिंग मिस्टेक छोड़ के और क्या बोलेंगे इसमें। इसके अलावा जो मैं कहूँगा इसका डायलॉग्स इतना घटिया तरीके से लिखा गया है, हर चीज़ में आपको यहाँ पे शायरी करते हुए देखेंगे लोग, मतलब हर डायलॉग्स में कहीं पे जाके ना आपको एंड में एक ही चीज़ मिलेगा कि एक कविता बोला जा रहा है हर किरदार का। ऐसा नहीं कि सिर्फ johnabhraham बोल रहे हैं, हर किरदार ऐसा ही। अब एक्टिंग की परफॉर्मेंस की बात करें तो वो तो और भी घटिया है, क्योंकि हर एक्टर जो है चिल्ला चिल्ला के कैमरे की तरफ देख के डायलॉग्स बोल रहे हैं, हर जगह ओवर एक्टिंग करने की एक आ, मतलब कोशिश सी है। और सबसे बड़ी बात है कि johnabhraham इसमें एक्टिंग कम और अपनी बॉडी दिखाने में ज़्यादा विश्वास करते हैं। इस फिल्म की और एक बड़ी कमजोरी जो है, देखिए इसमें जो मतलब जो रिलीजियस सेंटिमेंट है उसको बहुत बुरा तरीके से यूज़ किया गया है। देखिए, एक तो होता है पाकिस्तान को गाली देना, दूसरा जो होता है मुस्लिम मतलब टेररिस्ट, तीसरा जो है सिख अपना हर वक्त जान कुर्बान करते हैं। मुझे इस कोई भी चीज़ों से मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर इसको आप एडवर्टाइजिंग करोगे, इसको अगर आप मुद्दा बनाओगे अपनी फिल्म को हिट करवाने के लिए, तो वो गलत कोशिश होगी, क्योंकि ये ऐसे फिल्म आज से 10-20 साल पहले बन, बनते थे और वहाँ पे इसको मुद्दा बनाया जाता है। इस फिल्म के अंदर में हर सीन में आपको यही चीज़ दिखाया जा, जाएगा, जहाँ पे पाकिस्तानी को गाली दिया जाएगा, जहाँ पे इन मतलब मुसलमान को टेररिस्ट बताया जाएगा, फिर बताया जाएगा मुसलमान कितना इंपॉर्टेंट है, तो कुरान पढ़ने का एक सीन आ जाएगा जहाँ पे आ, मतलब एक निहत्थे औरत औरत के ऊपर एक जो हिंदू है वो अटैक कर रहे हैं, उसको ये प्रोटेक्ट कर रहे हैं। कहीं पे जाके एक सिख जो है वो अपना जान निछावर कर रहे हैं हिंदू महिलाओं के लिए, बीच में जो है गुरु गोबिंद सिंह का वो जो है वो डायलॉग जो है वो भी डाला गया यहाँ पे। तो ये जो रिलीजियस सेंटिमेंट है वो इस फिल्म को हिट करवाने के लिए जो यूज़ किया गया वो बेहद ही ख़राब है। साथ ही मैं जो कहूँगा गाने के सीक्वेंसेस जो है वो बहुत ख़राब है। किस जगह में कहाँ पे गाने आना चाहिए था वो आपको कतई मतलब पसंद नहीं आएगा, जहाँ पे भी मर्जी वहाँ पे भी गाना डाल दिया गया है। दोस्तों और एक चीज़ अगर मैं कहना चाहूँ कि इस फिल्म को बहुत ज़्यादा मिस करेंगे सनी देओल, क्योंकि ये फिल्म आज से अगर 20 साल पहले लिखा जाता तो I am sure कि सनी देओल को ये कैरेक्टर जो है वो मिलने वाला था। तो दोस्तों इसी के साथ और एक चीज़ भी कहेंगे कि इसका अगर एक भी पॉजिटिव कुछ भी थोड़ा सा अगर मुझे अगर पसंद आया, अगर मैं एंजॉय किया हूँ फिल्म के हॉल के अंदर में, तो वो नोरा फतेही का डांस परफॉर्मेंस है। That's it guys, और कुछ भी इसके अंदर में आपको पसंद आने वाला है नहीं। दोस्तों यही था मेरा बेसिकली satyamevjayate2 का रिव्यू। अगर पसंद आया है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, और चैनल में अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।